नमश्कार आप देख रहे हैं हर्यान न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आई ये रूप करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर हर्याना के पुर्वग्रय मंत्री और अंबाला चावनी सेविधायक अनिल विज ने कहा कि 1857 के प्रथम सवतंतरता संग्राम के शहीदों को शरंधाजली देने के लिए अंतराश्ट्रिय स्तर का समारक बनाया जा रहा है और समारक का सीविल वर्क करीब 90 फीसदी पूरा हो चुका है अब इसके आठ वर्क का काम जारी है उन्होंने कहा कि इस समारक में आजादी की पहली लड़ाई को शुरू से आखिरी तक दिखाया जाएगा अनिल विज ने अमबाल में प्रथम स्वतंतरत संग्राम पर आधारित शहीज समारक का दोरा किया इस दोरान उन्होंने वहाँ चल रहे निर्मान कारियों को लेकर समिक्ष बैठक की और निर्मान कारिय का मुआइना किया उन्होंने सम्मनित कॉंट्राक्टर और पी डब्लूडी को काम में तेजी लाने और इस प्रोजेक्ट को अगस्त महीने तक फूरा करने के निर्देश दिये हैं बैठक के दोरान शही समारक के निदेशक डॉक्तर कुल्दीव सैनी भी मौजूद रहे अंबाला से हमारे एडिटर इंचीफ राजेंदर भार्दवाज की रिपोर्ट तो लगवक्त पचासी नबबे परसेंट पुरा हो चुका है अब इसका इंटीर जो है इसके माध्यम से इस सारा दिखाया जाएगा वर्ट वो उसका अलाट कर दिया जाएगा है और अजादी की पहली लड़ाई शिरुवात से लेकर अंग तक सारा इसमें दिखाएगे इसमें जांसी की राने भी आएगी तांजा टोपे भी आएगे और और भी जो होंगे भर्याना के कुला राम जी आएगे तो यह सारा यहां पर बनाया जा रहा है कि जो अजादी की पहली लड़ाई शिरुवात से शुरू हुई थी उसको जन्सारा रहा है तो सर आप नेमित मिटिंग ले रहे हैं इसकी नहीं हम इसको एक्सपिडेट कर रहे हैं और हम चारे हैं कि यह अगस्त के सेकंड थर्ड वीक तक यह कंप्लीट हो जाए पंदरा अगस्त तक यह कंप्लीट हो जाए ऐसा हम चारे हैं और इसमें अब यह जो केर टेकर हैं वह भी इसके अपाइन्मेंट हो गी है और वो भी सारा दिन इस काम को पर नगर रखते हैं और काफी अजन्सिया इसमें लग दिनी है हमने हिंदुस्तान के टॉप हिस्टोरियन्स की कमेटी बनाई है जो सारा हिस्ट्री जो है वो इसकी लिक्ष्ट इसमें दो हजार लोगों के बैटने का ओपन एर ठेट बनाया दिया है और सारी ये जो ठार्गोस तावन की बड़ाई है पिक्चर के मार्चम से रोच वहापन दिखाई जाया है रहे के लिए उसका भी सारा काम चल रहा है तो मैं तो प्रोग्रस देखने आता हूँ कि क्या क्या प्रोग्रस होगी और चाहते है कि टाइम फ्रेम के अंदर अंदर सारा कंप्लिक होगा है